नमस्कार स्वारत आप सभी का बजारोगी चाल के अंदर मैं हूँ आपके साथ अखिलेश आटी और बजारोगी चाल मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूँ यहाँ पर कम्मुनिटी बजार का अपडेट लेकर जानेंगे कि शाम यह कारोबारी सेथ में कम्मुनिटी बजार कैसे ट्रेड करते नजर आ रहा है और हमारे एक्सपर्ट की उस पर क्या रहा है रहेगी स्टार्ट करेंगे सबसे पहले non-agree communities में सोने चांदी से और सोने चांदी में आज चर्चा करने के लिए इस वक्त हमासर जुड़े हुए है केडिया अडवाईजरी के मैनेजिंग डिरेक्टर अजे केडिया जी अजे जी बहुत बहुत स्वात आपका market mcv पर अजे जी सोने चांदी की बात कीजए तो सोने चांदी में देख रहे हैं कि ये जो कारुबारी सब्ता रहा है काफी जादा उठा पटक वाला रहा है हमने 1870-1980 डॉलर तक भी सोने को जाते वे देखा उसके बात देख रहे हैं कि फिर 1800 डॉलर के नीचे लुड़ब चुका है domestic market में भी यही हाल है ऐसे में आपको क्या लगता है अब सोने चांदी में वो कौनसे factors हैं जो सोने चांदी को नीचे लेके जा रहे है सोने चांदी के अगर हम बात करें तो करीवर 100 डॉलर के ज्यादा की जिरावत हमने पाईयस में इसमें साथे ले देखा रहे हैं इसमें डॉलर इंडेश 603 के उपर आ चुका है बाउंडे में जंप है चांद में साइड इंट्रसेट बढ़ाने की बाते करा है इसके वज़े से यह अमने पॉल आपी में बिखा है इसमें अधर बिविती के आख ले देखे हम तो वहां को काफी बड़ी गिरावत देख रहे हैं जो करना की सोने और चांदी को सपोर्ट दे सकता है और यह में टेक्निकली भी काफी बड़ा पॉल देख चुके हैं अधर 0.5 है उसके मीचे होता है तो आई थिंग तीन चांदी के आप सोने चांदी में हमें अच्छा जम मिल जाएगा और 0.5 के बिवर्ण जाता हुआ नहीं दिखाई देर है कि अभी भी एकॉनोमी के जो नंबर से हो इसने ज्यादा रोबर्स नहीं है जी यह से जी हमने कच्छे तेल को भी एक सीमी दैर में ही देखा है कच्छे तेल की प्राइस कभी 100 डॉलर के आसपास इर्द गूमती है तो कभी 100 डड से नीचे हो जाती है ब्रेंड भी कोई जादा लंबी देजी नहीं दिखला पा रहा है आपको क्या लगता है जो चाइना में स्टिविलिस पैकेज की गोशना की बात कहीं जा रही है तो क्या उसकी वज़ा से कच्छे तेल को बजार को कहीना कहीं सपोर्ट मिल पाएगा बिखके तेल नहीं अभी भी सिमयजियों पॉजिटी का ही बोल सब्सकेए कि जो चार्ट पे अगर हम देखें तो नाइटी यह डाउनर के नीचे पाईजर्स जा नहीं रही है तो अल्लेंस अंटिल नाइटी इस का लेवल बीश महीं करता है आइटी इस डाइरे में है बट एक तरफ यह भी है कि ग्लोबल एकोनोमी में अब पींच वर्मा चालो हो चुका है इंफलिशन का जिसके चलते हमने देखा कि स्टैटिक रिजर्म ओपन कर दिये गए है प्रोड़क्शन युएस का बढ़ रहा है बागी कंट्रीज भी अफ़र से प्रोड़क्शन बढ़ानी की बात करें साथ में चाइना में जो लॉंग डॉंग हुआ है इसके वज़े से काईना की दिमान पर डैंक पड़ा है वो कहीना कहीन करूड को नैसर गार्ष दोनों को सपोर्ट करेगा ताइम मुझे लगता है कुड का गॉडर गार्डरीग से एकी तुहंड़ का है तो अज़े साथ जाता है बड़ आट एकसो तक जाता है बड़ सस्तीन नी करें वहां से वाफल पॉकित बगिंग गागी नै अजी नैशल गेस में भोज़ता पाईजेज मौफर 580-590 चली जाए बद टेक्निकली ऐलिवेटे लवर पे कहीना भी बड़ा करें तो इन शॉट अज़े तक अब गूर की बात करें तो शॉट सब में आठ ज़ा आठ ज़ा ज़ा जिटो का लेवल बिकता है वही नैशल ग अजी तक सबड़ा पींच हो रहा है वो चाइना रहा है चाइना में जी दंसर में लॉंगडाउन एनाउंस होते भी देखा जिसके चलके डिमांड में सीज़े ट्रॉप था और पाईजेस में जबने बने वे दिखी है टाइम बिंग सप्लाइज साइड बने वे हैं जो सप कर दो है का है के पाईजेस को सपोर्ट देखा है तिर भी थो चौछिस है रहा की जड़त है ताक सो अग्ती डापर नहीं निकलता है प्रेजेस टेंड लेंज में रहे लिए जिन के अंदर पाथ करेई तो प्रेजेस के अंदर सपोर्ट इसले कर दिवेंटरी जो साल के तो मार्केट में बहुत मिलेगा, लैट पिसे चैमने से, हम एक गारे मी देखे जो 180 नब्डे के बीच में है, तो यह अलुमिजन में के इनीश जब पाया था, बॉक्साइट को एक्सपोर्ट बैंड पे जो असलिया से हुआ था, वो अप्तिजा उतावा दिखाई दे रहा है थोड़ा वह गिरावत है बेस मैटल में, बट कोई ऐसा बड़ा सीवियर फॉल अब नहीं लग रहा है, तो थोड़ा वाच आउट करके चलिए, बट अग्जी अप्ते में हम रिकवरी बेस मैटल में देखेंगे, जैसे चाहिना ओपन ओट होगा दिखेगा जी, ही से जी देख रहे हैं कि नेच्रल गैस भी 7.2 डॉलस पर ट्रेड करती नजर आ रही है, लेकिन डेट फिस्दी की करेक्शन है, आपको क्या लगता है, क्या नेच्रल गैस में अब यहां से हेल्धी करेक्शन बनेगी या भी जो प्राइसे सपोर्ट लेकर फिर से रिस प्राइसे के अंदर, पजार से साथ उती की तेजी बंटे भी जिस्दी गुन जायत है, कि अब टॉपी बुकिंग देख पाएं, अब जब तक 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 का लेवल हम आने वाले दिनों में देख पाएंगे, अले दो तीन सेचन में ही, तो छोड़ा साइड आवाइ जी, अजी जी, नॉन एगरी में टॉपिक्स क्या देना चाहेंगे यार? तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन एगरी की, अब आगे बढ़ेंगे बात करेंगे एगरी कमुनिटीस की, जानेंगे अजी जी सी की, क्रिशी फसलों में कैसी रेनिती बनाकर चलने से मुनाफ़ा हो सकता है, शुरुवात करेंगे सबसे पहले M6 कॉटन से, अजी अजीदे अब हेल्दी शार्प कनेक्शन दिखाने वाली है, जैसा आपने बताया था, या फिर जो कीमते हैं यहां से अभी भी तेजी की और जाएंगी उनीच थी कि खरेक्शन आजा है, बजी रंके गौर्णमें ने इंपूर्ड ड्यूटी स्क्रैप किया है, उसके बात एक मैसिज जो गया है मार्केट में यह है, कि इंडिया में भी शौटेजिस है, जिसके चलते हमने लेका कि प्रिजस में अपलिफ और उप्लिफ और उप प्रिजस के अंदर पहंते बे देखा, तो टाइमिंग मुझे लगता है कि थोड़े बहुत करेक्शन में को सोहिं को देखते हैं, तो मुझे लगता हमने के लिए लेके काम कीजिए, यह अपसाइड में मुझे लगता 47,000 तक का लेवल दिखा देगा जी, अजय जी ऐसी भी खबरे निकल के सामने आ रही हैं कि जो सरकार है वो कॉटन के एक्सपोर्ट पर अनुवांशिक बेन लगा सकती है, तो ऐसे में कॉटन के बजार पर क्या असर पड़ेगा? कि अपसाइड कि अजय परे युटन के लिखा है, यह थिंग आपने काफी बढ़ी रखे ले सकती हैं जैसे हमने पहले भी देखा इंपोर्स के उपर एक्सपोर्स के उपर फ्युचर्स के उपर श्मक लिमिस के उपर जैसे हमने आडिबल और अई कॉमटेशन के उप हैं ज पेले बाओं को क्रेस करवा देगी या पाओं में गिरावत आजाएगी आप नही बड़ी क्रॉप नहीं रहती है और नहीं क्रॉप जो आईगी भी वह ऑक्तुबर से पहले नहीं है कि कभी भी गौर्णमेंट अगर ऐसा इसन लेती ही है, तो उसका टेंपरी फॉल्बग जीट सता पाई उसमें, तो कोई ऐसा बड़ा फ्रीफॉर्ट जीशन नहीं है, क्यों लिटरली डोमेस्टिक में और इंटरनेस्टल में जो पोजिस्टिंग बनी है, बैलेंसीट है, वो क अगर बिनौला खल की बात की जाए, तो बिनौला खल में देख रहे हैं, तो यह जो वायदा में बिनौला खल है, इसके प्रैसिस क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं, जबकि इस बार हम देख रहे हैं, कि फिजिकल में भी जो भाव हैं, वो वायदा से जादा है, जबकि आपकी चैनल के ही, मैंने पहले भी साथिंग एच्छा है, मैंने से साथ में से बता रहा हूं, चौवीस के पचास के लीजिए, चार्जर का टार्गिट हाएगा, हमने चौटिसो के लेवल जन्वरी में द कि अचानक से न्वरी में अचानक से अचानक से लेवल तोड़ा बिकोज एच्छा की जो कॉलिटी है, वो हलकी कॉलिटी उनी ज़र उसके लेवाल नहीं ते लेवल नहीं के लेवल पर देखें, जबकि आप चारा या अगर खर्ग देखेंगे, वो सब के सब आज प्रूं कि अचानक से लेवल नहीं के लिए जब इना तो तेजी ही बात करता हूं, बद जो फंडामेंटल विक रहे हैं उसके अनोड़ उसके अनोड़ थे रहे हैं, अचानक से अगर मार्कित पूर्का है, तो रिव्यू करना ज़र ज़री है, तो मुझे लगता है, तो मुझे लग अचानक से लेवल जोने, या अचानक से लेवल जोने, या जो खूर्ट मेरा एडवाइस नहीं रहीगा, अगर अगर उर्ली पोजिशन ने बने रहना चाहिए, या अब को संगे, आप को स्गी अपर नहीं है, या अज जन से साधी बिए सब ऑपन अप बोगी जोगी नहीं कोई चीज मिलती है तो बिल्कुल बताएं वैसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मुझे वह सब्सक्राइब किसले हक्ते में देखा था उसके चलते आज भी हमने वापन उन्ती सो का लेवल छोडी के बाद रीचे आया है बट आइधिंग कंसांडीशन में है 15-20 दिन लगेग करी कंसिस्टेंशी के साथ आपको क्या लगता है क्या अब बिन ओला खल में एकदम से उच्छाल आएगा मैं बार बार उसी चीज को लेओं वुष्वार थी दिन लगता है विल्टेक कंसालीशन है कॉटन सी रॉज के बात करें लिए उस का प्रोडेक्शन बढ़ रहा है युएस के रिकाउंट बढ़ रहे हैं रुपए में गिरावत है जो एक्सपोर्ट को सपोर्ट करता है नौ यहां पे गवार के वज में किसा कपाश की कर रहे है वहां पे तो यह एक बड़ा कारण देगा जो गवार को सपोर्ट देगा ताइनिंग मार्केट एक सच्छो पचाट के बिच में है तोड़कर हमें लगता है कि प्रज़ आज अजार की प्यारी कर रहा है नॉट ब्यॉं सब्सक्राइब कर देखा ता कि कहीं पे बारिश जाद हुई कहीं पर बारिश कम हुई जिसकी वजह से गवार का जो उतपादा निता वो प्रभावित हुआ ता और साल 2020 के मुकाबले 21 में गवार को उतपादन आदव अता है जा रहा था गवार को कई लोग स्टॉक भी करके रखते हैं कई की सालों तक इसले इसको उतपादन आकड़ा पूरन लूप से जानना वो भी थोड़ा कठीन हो जाता है आपको क्या लगता है जिस हिसाब से अब ज से स्टेज भूए है तो इसका भी एक रखता जो है कही न कहीं कमी करेगा और सगर आपकी के पाईजर समने इसले बार शकी सो का भाव था आज रहा है दासर सोते हैं लेकिन अप उसके मुकाबले कॉटन है बाकी कमावडिस के बाव देखोगे ना तो वो जाना पड़े है त कमी आ सकती है तो वो हमें देखना पड़ेगा जून जुलाई के आफसर के पाईजर समय बनता है या कॉटन में किसा ही अचिप्टर की बात की जाए तो कैसल में आपको क्या लगता है कैसल में देख रहे हैं 75 के बाद कैसल 7000 तक भी 6900 तक भी नीचे गया अब देख रहे है तो अगर यहां पर सस्टेन हो जाता है तो क्या फिर से तेजी वाले लेवस देखने को मिल पाएंगे कि कैसर में अभी हुआ क्या मार्केट में इस पफ्लाइं शॉट है जिसके से पीजी बनी है अभी चाइना वार के जो लॉक्डाउन में है जिसे उसे डिमांड की इंपक्तावा दुखावा दुखावा है तो इसिंग मार्केट उची की वज़े से 7000 से 7000 250 के बिश्मी ची का लेवल दिखा देगा तो अम्मोमेंटम है प्वाजीटिव पर से 7000 250 का लेवल इक बाफ पकत पीज़े जी अगर वीट की बात करें तो यूवस वीट में हमने काफी अच्छी तेजी आते वे देख है इंडिया से भी काफी अच्छे पैमाने पर एकस्पोर्ट किया जा रहा है विदेशों में भी जो डिमांड है वीट की इंडियन वीट की वो भी काफी अच्छे से बनी वही है ऐसे में आपको क्या लगता है अभी कुल मिलाकर वीट का जो सिनेरियो है और जो प्राइसे हैं वो आगी कैसे बने रहेंगे कि अज़िया रूँट की बात करेंगे इंडरे सर्मार्केटिम में वो काफी जागा है नौट पेरिया अंडर कल्टीवेशन थोली बहुत है वांपे अमें बढ़ोती देखेंगे क्लि वांपे अमेस्पी के उपरी बाउप चल रहे हैं तुछ बी पांड़ों में जले जहें पर भी हमने इंडोनेशिय की तरफ से फैसल आते हुए देखा है कि 28 सप्रेल से इंडोनेशिया बारत में पाम तेल्क में कुछ जो एक्सपोर्ट है वो बंद कर देगा हाला कि सारे पाम तेलों का एक्सपोर्ट बंद नहीं होगा ऐसे मैं आपको क्या लगता है इसका असर खादे तेलों के बजार पर कितना रहेगा असर बंद कर देखा है स्वार श्यून हो बंद कर देखा है कि हमारे यहां पर सोयबीन का क्रॉप और बाती जगह पर भी नोड़ोग युक्लेइन में इस वार सोहीं भरीगी तो इसका जो पैस्किलिंग इफेक्ट आएगा वो पॉस्जूनिशी आएगा एक बीन मुझे लगता है कि सेजी का रुप जो है वो एडिबल और कॉंबर्स मे सरकार को फिर से पत्र लिखा है कि जीम सोय मील का आयात किया जाए लेकिन इस पर सोपा ने मना कर दिया है कि अगर सोयबीन का आयात होगा तो वेपारियो और जो प्रसंस करन करता है उनको काफी ज़ादा नुकसान होगा साल 2021 में भी हमने ऐसा ही कुछ फैसला पोल्टरी की तरफ से आता वे देखा था और सरकार ने आयात भी किया था जिसकी वज़ा से सोयबीन की जो प्राइसेज है वो गिर गई थे अगर सरकार फिर से सोयबीन का आयात कर लेती है सोयबीन मील का तो क्या बज़ार तूट जाएगा क्योंकि देखने की जो सोइंग टाइम में वो भी नस्दीख ही है सोयबीन में सोयबीन में सोयबीन की कुई कमी आईगी तो थोड़ा की बात पर तो हल्दी से सोयबीन में जाती ही दिखाई देगी सोयबीन में सोयबीन में सोयबीन की कमी आईगी तो थोड़ा तो यह है कि गौर्नमेंट अगर इंपोर्ट सब्की है तो उसका एक सेंटिमेंशन इंपेक्ट थोड़ा पर तेंपरी प्राइस पे आजाएगा जो हमने पिस्ले साल भी देखा था बत आप इसी सिंपल संगिए कि अभी भी जो दिमांड सिने पूरी प्राइस से नहीं हुए है तो मुह रबतार इसा कोई स्टेप भी है तो तेंपली ठोड़ा थाम पॉलिट इंप करने के इसा है जो थोड़ा इंपकार्फ ही कर थाँ है ज़ए इसे सिंपल टुछा को था पर अप्राइट के जचिशले उसके बाद हमें लगता है कि अपसाइड कैप हो जाएगा तो मुझे लगता है कि जून 15 तारीख कर जो भी हमें हाई दिखना है ना वो स्वयाबीन में दिख जाएगा उसके पाद मार्फेट साइडवे रहेगा और जेसे से अर्राइवल सानल चालूग जाएगा मार्कीज मे हम फिर गिरावत आते हुने दिखेंगे अजे जी एगरी कमुटीज में आप टॉपिक्स क्या देना चाहेंगे एगरी कमॉर्टी के अंडर कॉटन में मुझे अभी थी पीजी का रुप कायम दिखाई दे रहा है जो मुझे लगता है कि हायर साइड के अंडर 47,000 तक दिखा पुशकस बजारों की चाल में कमुर्टी बजार के ओपर और हमारे एक्सपर्ट की उस पर क्या राय थी फिलाल अभी की लवस्त नहीं मुझे दीजे जाज़त नमस्कार प्रश्ट एक्साम उन्यार सकते है के लवस्त नहीं मुझे बगता है